हेलो दोस्तों, जैश्री कृष्णा राधे राधे, दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल, स्पिरिचुल माया चैनल के एक और मोटिवेशनल वीडियो में आपका फिर से हार्डिक स्वागत है, बुरे बनो तभी सफल बनूगे, लाग बुरे है हम पर तुम तो अ दोस्तों चांद उपता गया और सूरज धलता गया, मैं ज्यादा अच्छा बनने की कोशिश में सब की नजर में बुरा बनता गया, दोस्तों वक्त बुरा है साहब मैं बुरा नहीं, और अगर मैं बुरा हूँ तो फिर कोई भी अच्छा नहीं, जब जब अच्छाई की ख दोस्तों हम सभी ने सुना है, असफलता ही सफलता की जन्नी है, हमारा बुरा वक्त ही हमारे सफल होने का राज होता है, बुरे वक्त में हुए करवे अनुभव जीवन भर हमें सही राह दिखाते हैं, बुरा वक्त हमें अच्छे बुरे की पहचान, अपने पराई की पहचान क करवाता है। बुरे वक्त में हम भगवान के जादा करीब रहते हैं। दोस्तों अपने कर्मों का अवलोकन भी सही तरीके से करते हैं। जादा क्रियाशील होते हैं। सफलता के लिए योग्यता विक्सित करने से लेकर हर प्रकार के छोटे बड़े काम करने के लिए तक पर र रहते हैं। इस तरह बुरे वक्त में धैर्य और इमानदारी के साथ किया गया कठोर परिश्रम सफल होने का राज होता है। दोस्तों आज का यह स्पीच बहुत ही जरूरी टॉपिक पर है अगर आपने इसे फूरी अच्छी तरह से समझ लिया। तो इसी वक्त से आपकी ज जादी से ज्यादा समस्या खत्म हो जाएगी और जिन्दगी पट्वी पे दोड़ने लगेगी। और जिन्दगी में फैसला अच्छा लेने लगोगे। दोस्तों बच्पन में एक बार मेरे पिताजी ने मुझे कहा कि जा बक्री चराने के लिए एक लकली खेट से लिया। मैं एक कुलाडी लेकर खेट में गया और पहला कुलाडी एक बहुत ही सीधे साधे पेल पर पढ़ा उस डाली पर कोई कांटे नहीं थे। और उसको काटना बहुत आसान था उसी के बगल में एक दूसरा बाबूल का पेल था जो पूरा कांटों से भरा था। मैंने उस पेल नहीं किया जाता है, उसको ज्यादा टंग नहीं किया जाता है। आम तौर पर उसकी बाते मान ये जाती है, दोस्तों वही अगर कोई सीधा इंसान होता है तो उसको अपनी बात मन्वाने के लिए पापर बेलने पड़ते हैं और लास्ट में उसको वही मानना पड़ता है जैसा लोग उसको मनवाना चाहते है. आज हम बात करेंगे कि बुरा बनना क्यों जरूरी है। दोस्तों टेडा बनना क्यों जरूरी है और कैसे बने। जिन्दगी में अगर आपने दो चीजों को सही समय पर सही धन सी यूज़ करना सीख लिया, तो कभी धोखा नहीं खाओगे, कभी मन में पच्टावा नहीं रहेगा, फिर चाहे लोग आपको टेडा बोले या बुरा बोले, पहला चीज है हाँ और दूसरी चीज है ना, दोस् आप अगर देखोगे ना अपने लाइफ में पलग कर तो कम से कम आपको किसी भी बात का पच्टावा नहीं रहेगा, दोस्तों आप मुझे ये बताओ कि ये जो जिन्दगी जी रहे हो वो ना आपको बबलू के नाम पर मिली है, टोनी के नाम पर मिली है, ना रानी के नाम मिली है, ये हमारे बाप के नाम की भी नहीं है, उनको अलग जिन्दगी मिली है, और हमें अलग जिन्दगी मिली है, दोस्तों जो तुम्हारा नाम है ना उस नाम के हजारों इनसान है, इस दुनिया में आप लोग तो रोज फेस्बुक, इंस्टाग्राम में सर्च मार कर त जिस टाइम पर आपने येस और नो वाले डिसिशन को गिब अप कर दिया ना उसी टाइम आपकी ये जो युनीकनेस है खत्म हो जाएगी अगर आपको लग रहा है कि कोई काम आपसे जबर्दस्ती करवाई जा रही है और उसमें आपकी खुशी नहीं है और वो आपके नजरों में गलत है तो उसको वही पर गुडबाई बोल दो लोग आपको डेड़ा बोलेंगे बुरा बोलेंगे बोलने दो दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि आपका फायदा है किसी माशूं का नुकसान नहीं है आपको खुशी मिल रही है आप ग्रो करने वाले है आपको लगता है कि उससे कुछ सिखने को मिलेगा तो हाँ बोल सकते हो आपका जो decision है नहां बोलने का और ना बोलने का वो totally आपकी mentality पर depend करना चाहिए अगर आपको कोई आग में कूदने को बोलेगा तो कूद जाओगे क्या, नहीं कूदोगे ना लेकिन अगर कोई आपका time बरबाद करेगा तो उसको allow करते रहोगे क्योंकि उसमें आपको तुरंट नुकसान नहीं हो रहा है लेकिन अगर आप उसके कहने से आग में कूद जाओगे तो उसमें आपका तुरंट नुकसान हो जाएगा तुरंट चल जाओगे इसने एक बात निकल का आई कि आप जादा दूर की नहीं सोचते आप सोचते हो कि कोई प्रोबेन नहीं है जैसा चल रहा है वैसा चलने दो दोस्तों वही अगर आप ये सोचोगे कि यही टाइम की बरबादी लॉंग टाइम में आपको कितना नुकसान दे सकती है तो आप आज से ही गप पे लड़ाना बंद कर दोगे दूसरों के फाल्तू के कामों के लिए टाइम वैस्ट करना बंद कर दोगे आपको ये लगा है ना कि अगर मैं मना कर दिया तो अगला इंसान मुझे गलत सोचेगा या फिर कभी मुझे जरूरत पड़ेगी तो साथ नहीं देगा दोस्तों ये जो अकेले होने का फिय है ना वही लोगों के हाँ को ना में और ना को हाँ में बदल देता है और बदले में आपको क्या मिलता है समय की बरबादी और सामने वाला का काम निकल जाता है वो अपना फायदा लेकर निकल लेता है और तुम पच्टावे को लेकर ब हाँ, मैं मानता हूँ कि softness जरूरी है दिल में पर इतना बेवकूफ बनना जरूरी नहीं है कि अगला व्यक्ति कुछ भी बोल जाए और आप आँक बंद करके उस पे भरोशा करते जाओ। कर रहा हूँ, जैसा वो बोल रहा है वैसा करने से मैं किसी को हद तो नहीं कर रहा या मेरी लिच्चत की तो वाट नहीं लग रही। जब भी हाँ और न बोलने का समय होना तो हर पहलू को ठीक से चेक कर लो कई बार हम थूरे से फायदे के चगर में सीधा बनकर अगले बंदे की बात बात मान लेते है पर ये नहीं देखते कि उस थोरे से फायदे के चगर में बाद में बहुत बढ़ा नुक्सान हो सकता कई बार अच्छा बनने के चक्कर में या अपना रिस्ता बचाने के चक्कर में गलत को भी सही बताने लगते है और अच्छा बन जाते है पर ये नहीं देखते कि ये जो इंसान हमारे साथ ऐसा कर रहा है न ये ऐसा बोल रहा है न वो किसी और को भी जा कर बोलता होगा हमारे बारे में ये नहीं सोचोगे. इसलिए कहता हूं कि सही है तो उसको सही बोलो और अगर कोई चीज गलत है तो उसको गलत बोलो फिर चाहे आपको लोग बुरा बोले, टेड़ा बोले या कुछ भी बोले. लास्ट में मैं एक ही बात बोलना चाहता हूं कहते है कि अच्छो को दुसरों में अच्छाया और बुरों को दुसरों में बुराया ही नजर आती है इसलिए अगर तुमको कोई बुरा बोले, टेड़ा बोली तो उसके बातों का नहीं बलकि खुद के उपर ध्यान देना कि क् किसी को माफ करके अच्छा बन जाओ लेकिन किसी का स्वार पूरा करने के लिए बेवकुफ मत बनो जहां सच न चले वहां जूट सहीं, जहां हक न मिले वहां लूट सहीं, यहां चोर है सब कोई साथ नहीं, सुख ढूंद ले सुख अपराध नहीं, बिना सघंडरश के इनसान चमक नहीं सकता, जो जलेगा उसी दिये में तो उजाला होगा खुद को सफल बनाने के लिए समय और मेहनत करना चाहिए तब ही सफल होगी बुरे बनने से नहीं, आप जितनी खुद की कीमत लगाते हैं वासतव में आपकी किस्मत उतनी ही हो जाती है जिन्दगी अपने दम पर जियो उधार पर नहीं कलपना की शकित हमें अनंध बनाती है चाहे दुसरों के नजर में अच्छे बनो या बुरे बस ऐसा बनो की कोई तुम्हारे जैसा ना बन पाए और अगर अच्छा बनो तो बेवजह बनना कोई बजह से तो हर कोई अच्छा बन जाता है और एक चीज़ को दिमाग में हमेशा रखना कुछ हैसा जरूर करना की जिससे दुनिया में देश का नाम हो जाए और देश में आपका नाम हो जाए Spiritual Maya चैनल को स्पोर्ट करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद इसी के साथ आज का ये मोटिवेशनल वीडियो समाप्त होता है आप सभी मित्रों से मेरी हाथ जोड़ी विनती है किर्प्या करके आपके आपके यूचीम चैनल स्पिरिचुल माया को लाइक और सबस्प्राइब करके हमें स्पोर्ट करें दोस्त कर मिलते हैं एक नया मोटिवेशनल वीडियो माप्त तब तक के लिए जैश्री कृष्ट